आज उपवास के मौके पे ये टेस्टी नाश्ता बना करके देखिए। काफ़ी इजी है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी है। इससे बनाना काफ़ी आसान है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज ही इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें ले रखी हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक चॉपर ले रखा है। उस चॉपर में अब सबसे पहले मैं यहाँ पे हरी मिर्च डाल दूँगी और इसको कुछ इस तरीके से मैं रोल कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारी मिर्ची है वो कितनी अच्छे से बारीक कट चुकी है। मतलब हम इसे नॉर्मल मिक्सी में डालते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही ये कट चुकी है। इसके बाद में मैंने है ना यहाँ पे रोस्ट किए हुए इसके अंदर मैंने शेंगदाने डाले हैं। इसके बाद में कच्चे आलू ले लेना है। आलू को मैंने पानी में डाला था क्योंकि बाहर रखने से ये काले पड़ जाते हैं, तो इसलिए इसको पानी में डाल के आपको इसको थोड़ा सा वॉश कर लेना है। तो कच्चे हैं ये, इन्हें मैं सब सबसे पहले काट के ले लूँगी। तो मैं यहाँ पे पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ, तो आप जितने क्वांटिटी में बना रहे हैं उतना ले सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद में यहाँ पे मैं ये अलग वाली हरी मिर्ची है, ये तीखे नहीं है, इसको डाल देंगे। इसके बाद में अब मैं यहाँ पे इसके अंदर ये आलू डाल दूँगी, कच्चे आलू। अब मैंने आलू डाल दिया है, इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर कर ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करके ले लिया है। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी। मैंने यहाँ पे नॉर्मल नमक डाला है, आप चाहे तो उपवास का नमक भी डाल सकते हैं या फिर शेंगदाना नमक भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इसे मिक्स करने के बाद में लिड लगा के दो मिनट के लिए कुक करके ले लूँगी। दो मिनट हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी सबसे पहले। तो अच्छे से मैंने यहाँ पे मिक्स करके ले लिया है। अब जो यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची को चॉप करके लिया था वो डाल देंगे। और यहाँ पे अब मैंने जो शेंगदाना मैंने यहाँ पे बारीक बारीक पीसेस में करके ले लिया था उससे भी यहाँ पे मैं डाल दूँगी। तो मूंगफली भी मैंने यहाँ पे डाल दी है। अब हम यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। तो अच्छे से मिक्स करके ले लिया है। इसके बाद में क्या करना है ना कि बिल्कुल थोड़ा सा इसमें दो चम्मच के हिसाब से आपको पानी डाल देना है और इसे लिड लगा के फिर से आपको दो से पाँच मिनट तक इसे अच्छे से कुक करके ले लेना है। तो मैंने इसे दो मिनट के लिए कुक करके ले लिया था मीडियम लो फ्लेम पर। अब यहाँ पे इसे वापस से मैं अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी।
तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लिए। चलिए देखते हैं अब ये पक चुका है या नहीं। तो यहाँ देख सकते हैं कि जो हमारा आलू है ना, वो अच्छे से एकदम टूट रहे हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। देन प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक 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 कर लीजिए।